नमस्कार मेरे सभी प्यारे दोस्तों को, जिन्होंने मुझे इतना सारा प्यार दिया। और सबसे ज़्यादा शुक्रिया इस चीज़ का कि आप लोग मुझे इतना झेलते हैं, पाँच मिनट, दस मिनट तो उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। आज बनाने जा रहे हैं banarshi dam aloo। तो banarshi dam aloo की जो कहानी है, वो ये है कि बनारस की जो रेतीले इलाके हैं, जैसे गंगा जी के किनारा तो वहाँ पर जो आलू पाया जाता है, उसकी जो मिठास है, वो कुछ अलग ही होती है। और उसका जो खाने का जो तरीका है, जो बनाने का तरीका है, वो सब कुछ अलग है। लेकिन अब हर जगह पर तो हम बनारसी आलू नहीं पा सकते हैं। तो कोशिश यही रहती है कि बनारसी आलू बिल्कुल बनारस के जैसा बने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, मैंने चार पोर्शन का सेटअप करना है। तो मैंने चार आलू लिए हैं और इस तरीके से कद्दूकस में चारों आलूओं को अच्छे से क्लीन करने के बाद, छिलका उतारने के बाद उसे ग्रेट कर देना है। और समथिंग पचास ग्राम के आसपास आपको पनीर लेना है, वो भी उसी में अच्छे से ग्रेट कर देना। और फिर जब ये सारी चीज़ें आपने ग्रेट कर देनी है, फिर क्या करना है कि जो सबसे अच्छी बात जो शुरुआत करनी है वो आपको सॉस पैन लेना है, सॉरी फ्राई पैन लेना है, लेकिन ये फ्राई पैन नहीं, लोहे का फ्राई पैन लेना है ब्लैक, और इसको अच्छे से गर्म कर लेना है। इतना गर्म करना है कि ऐसे पूरा सेट कर लेना है ताकि जो हम इसकी जो दम आलू का जो मसाला है जिसकी भुनाई करनी है तो वो चिपके ना। तो सबसे पहले आपने एक डब्बू तेल डालना है, उसके बाद सारा तेल फिर से निकाल देना है, मतलब सेट करने के बाद पूरा तेल निकाल देना है। फिर थोड़ा सा तेल डालने के बाद इसमें हमें क्या करना है, बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल के फिर से इसे सेट कर लेना है। लगे कि जब अच्छा फ्लेम आ गया तो थोड़ा सा इसमें जीरा डालना है। और शुरुआत करते हैं, जीरा डालना है, ये ऐसे जीरा डाल देना। और जब जीरा थोड़ा सा भुन जाए तो उसके बाद इसमें प्याज डालना है, समथिंग दो बारीक कटा हुआ प्याज या एक डब्बू ऐसे भी डाल सकते हैं। तो उसके, उसको अच्छे से भूनने के बाद फिर क्या करना है ना कि अब हम लोग लखनऊ वाले हैं तो हर चीज़ को अपनी बना लेते हैं कि नहीं भाई अब ये मेरी हो गई तो इसे हम अपने तरीके से बनाएंगे। तो अपने तरीके से बनाने के लिए जो हमने पनीर और आलू ग्रेट किया था उसे इसी में डाल के फिर से भूनना है। अब आप देख सकते हैं कि हमारे फ्राई पैन में ज़रा भी चिपक नहीं रहा है। तो आपने क्या करना है, नमक स्वाद अनुसार डाल देना है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देना है, समथिंग एक चम्मच के आसपास डाल देना है। और फिर इसमें हमें डालना है थोड़ा सा बारीक चॉप किया हुआ हरा मिर्च, समथिंग तीन से चार मिर्च आप डाल सकते हैं।
और भाई थोड़ा सा हरा मटर भी इसमें पड़ेगा और थोड़ा सा काजू भी पड़ेगा। तो हरा मटर मैंने डाल दिया और ये थोड़ा सा काजू को ना हमें क्या करना है, थोड़ा सा तोड़ करके डालना है इस तरीके से। हाथ से भी तोड़ सकते हैं या चॉप करके, चॉप करके मत डालिए, हाथ से तोड़ के डाल दीजिए। और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, इसे अच्छे से तोड़ के डालने के बाद फिर आपने इसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से इसमें क्या करना है, गरम मसाला थोड़ा सा डाल देना है। गरम मसाला डालना नहीं, आधा चम्मच डालना है और थोड़ा सा देसी घी इसे भी इसमें डालना है। और फिर नंबर आता है इसे भूनने का, और इसे बहुत अच्छे तरीके से भूनना है। और जब ये अच्छे से भुन जाए तो फिर हमें इसे एक अलग बाउल में निकाल देना होता है। जैसे मैंने बताया ना कि जो आलू होता है वो बनारस का होना चाहिए, banarshi dam aloo के लिए, लेकिन हम लखनऊ वाले हैं तो कहीं की भी रेसिपी को अपनी बना लेते हैं और उसे बेहतर बना देते हैं। हालांकि हम ये नहीं कह सकते कि हम banarshi dam aloo का जो बनारस में जो फ्लेवर होता है वो दे सकते हैं, लेकिन हाँ कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। धनिया आपने बहुत सारा इसमें डाल देना है और आप मुझे झेल रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है, तो इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया आपका। अभी आपने क्या करना है, इसे एक ढक्कन में निकाल देना है और उसके बाद वो ठंडा हो जाए फिर इस तरीके से आलू को ना, बड़े आलू को गोल गोल मतलब अच्छे से छील करके उस तरीके से उसमें होल कर देना है। आपके पास पिलर होगा, पिलर से ना बीच में छेद कर देना है उसमें। और उसके बाद इस तरीके से आलू फ्राई, उसके बाद आलू फ्राई करके फिर इस तरीके से आलू को स्टफ़ करना है। जब आलू अच्छे से स्टफ़ मतलब जितना भी आलू है आपको, आपने एक पोर्शन देना है तो एक पोर्शन में हमारा दो आलू जाता है, दो आलू को हम चार पीसेस में कट करते हैं। उसके बाद फिर कट करने के बाद ग्रेवी में डाल देते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें इसे भर देना है। भरने के बाद अब दूसरी तरफ हमें फ्राई पैन लेना है और फ्राई पैन में हमें डालना है थोड़ा सा तेल, ये कुछ एक चम्मच के आसपास। अब वक्त हमें ग्रेवी तैयार करने की, तो हमने क्या करना है, एक चम्मच तेल डालना है और इसके बाद इसमें पड़ेगा ब्राउन ग्रेवी। ब्राउन ग्रेवी की रेसिपी मैंने आ, अभी नहीं डाली है, पर मैं उसको भी कुछ ही दिन में अपलोड कर दूंगा। अभी क्या करना है कि जब ब्राउन ग्रेवी आपने इसमें डालनी है, ब्राउन ग्रेवी मतलब इसमें क्या होता है कि आपका ब्राउन प्याज होता है, प्याज को लच्छे में कट करके फिर ब्राउन कर लेना है। उसके बाद इसमें फ्राई हुआ काजू, फ्राई हुआ खसखस और थोड़ा सा गर्री बुरादा, उस सब चीज़ों को अच्छे से भून करके फिर ब्राउन ग्रेवी तैयार होती है। अभी क्या करना है आपने ना, इस तरीके से इसमें एक डब्बू पानी डालना है। इसकी बिल्कुल पतली ग्रेवी होती है, मतलब ज़्यादा पतली नहीं लेकिन पतली ग्रेवी होती है, थिक ग्रेवी नहीं होती है।
और उसको अच्छे से पका लेना है, क्योंकि हमने इसमें एक डब्बू पानी भी डाला है। तो पका देना है बहुत अच्छे से और इंतज़ार करना है पकने का। और मेरे साथ आपको दूर नहीं जाना है, पूरा वीडियो देखना है। अभी आपको क्या करना है, मसाले डालने हैं, मसाले देखने ही पड़ेंगे। आपको देगी मिर्च डालना है एक चम्मच और थोड़ा सा डालना है इसमें किचन किंग एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार जैसा आपको पसंद हो, धनिया आधा चम्मच। और फिर इसमें क्या करना है, आपको डालना है थोड़ा सा इसमें, बिल्कुल थोड़ा सा इसमें मटन मीट मसाला डालना और थोड़ा सा येलो चिल्ली पाउडर भी डालना। मुझे नहीं पता मैं कितना बेहतर बता रहा हूँ, पर कोशिश है कि मैं बेहतर बता सकूँ। गरम मसाला आधा चम्मच वो भी पड़ेगा। फिर इसको अच्छे से एक में ही मिक्स कर देना है, फिर से इसे पका देना है, मतलब अच्छे से पकाना है जितना हो सके आपसे। और आप तब तक वीडियो को पूरा देखना होता है, क्योंकि इसमें हम कुछ ऐसी चीज़ें डालते रहते हैं जो शायद आप नहीं ध्यान देंगे तो हो सकता है स्वाद ना आए, फिर आप कहेंगे शेफ़ आपने बताया नहीं। तो शेफ़ ने सब कुछ बताया था, बस आपने ध्यान नहीं दिया, तो इसमें शेफ़ की कोई गलती नहीं है। अभी आपने क्या करना है, देसी घी इसमें डाल देना है समथिंग दो चम्मच, और फिर उसके बाद इसे ना अच्छे से फिर से मिला देना है। देखिए, जब किसी रेसिपी की आप प्रॉपर हर एक चीज़ और बारीकियाँ ध्यान देते हैं तो आपको वो चीज़ें पता चलती हैं जिससे आप अपने खाने को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि एक अच्छा शेफ़ अपने खाने को बेहतर करने के लिए वो सारी कोशिशें करता है जो ईज़िली उसे करना होता है। अभी आपने क्या करना है, इसमें डाल देना है दो चम्मच क्रीम डाल देना है। हल्का सा नमक कम था, मैंने चेक किया, इसलिए मैंने नमक अपना बढ़ा लिया है। आपको जैसा लगे आप उस हिसाब से बढ़ा सकते हैं। तो अभी हमारी ग्रेवी भी तैयार है, अभी इसे हमें निकालना है और इस तरीके से आलू को ना बीच से कट कर देना है। इस तरीके से दो आलूओं को चार भाग में कट करना है और फिर हमें ग्रेवी निकालनी है अपनी। तो बहुत बहुत शुक्रिया जो आप लोग मुझे इतनी देर से इतना प्यार दे रहे हैं। और मेरी मेरी आ, मेरी उम्मीद है कि आप सभी मुझे बहुत सारा प्यार देंगे और मैं आगे चल कर के अपनी रेसिपी और अपने हुनर को और अच्छे से साबित कर सकूँगा। तो इस तरीके से ग्रेवी में अपने दम आलूओं को डाल देना है बिल्कुल ऐसे। तो ये banarshi dam aloo हो गया। देखिए दम आलू तो कुछ लोग ऐसे पिलर करके ऐसे छील करके फ्राई करके डाल देते हैं, लेकिन जो banarshi dam aloo वो एक्चुअल ये रेसिपी है banarshi dam aloo की, और ये बनारस से उठ के आया है, जिसे हम लोगों ने अपना मान करके अपने तरीके से निजात कर दिया। लेकिन अब मैं banarshi dam aloo तो किसी दिन दिखाऊंगा कैसे बनता है एक्चुअल में। चलिए, thank you so much प्यार देने के लिए।